सदियों से चली आ रही सत्भक्ती की ऐसी धारा रिशियों, मुनियों, देवताओं और त्रिदेवों ने भी जिसका भेद ना पाया भक्ती तो सभी करते है और हर दम यह सोच रहती है कि रहने के लिए आलिशान घर हो खूमने के लिए बड़े बड़े पार्क हो खाने पीने के लिए स्वादिष्ट भोजन हो हम कभी बीमार ना हो, कभी दुखी ना हो और कभी भी ना मरे हर दम मौज मस्ती में रहे पर क्या यह संभव है? हम सब इतनी भक्ती करते हैं वरत करते हैं श्राद्ध निकालते हैं कावड लेकर आते हैं मंदिरों में जाकर मूर्ति पूजा करते हैं चर्च में जाकर प्रेयर करते हैं मस्जिद में जाकर नमाज अदा करते हैं और गुरुद्वारों में जाकर माथा ठेकते हैं फिर भी दुखी क्यों है लेकिन क्या आप जानते हैं वो कौन सी भक्ती है वो भक्ती जिसने मीरा को जहर से बचा लिया ध्रुव और प्रहलात की रक्षा की अंधे को आखें और बहरे को कान दिये कोड़ी को काया दी दुखियों को सुखी जीवन दिया मरने वाले को जीवन दान दिया और लाइलाज बीमारियों को दूर किया जब संत्रामपल जी माराजी से दिक्षा ले ली थी उसके बाद जब उनका कुछ विदिन मंत कैंसर में राहत मिली जैसे हम लोग प्रमात्मा का आदे साया हम लोग होस्पिटल गए और ऑपरेशन कराया भगत जी एक रुपया का भी दवाई माता जी को खान्या नहीं पड़ा और जो डॉक्टर कैंसर है बताते थे वही डॉक्टर के मुख से हमने ये सुना भगत जी कि ये चमतकार कैसे हो गया है होस्पिटल में दिखाया तो कैंसर कोशिट कर दिया डक्तर में यहां तो पिर इसके इलाज के लिए गुमें इलाज भी नहीं हुआ तो फिर घर फे ठकते बैठ गए कैंसर के लिए जिनदल होस्पिटल में रहा उसके बाद सपड़ा होस्पिटेल में रहा उसके बाद जैपुर के दिखाया उसके में कोई इलाज नहीं हुए संत्रामपाल जी महाराज जी ने चर्णामत परशाद दिया और आशिरवाद दिया और भक्ती जान दिया और उसके बाद मैं तुम दरूर्ट हूं अदिन में अपना स्विट काता हूं मुझे कोई समस्टेल मेरे को बीबारी यह थी सर की ब्लेट ड्यूम में मेरे को एक प्रकार का पस आ गया था और इंपेक्शन हो गया था उस इस पेक्शन को डॉक्टर लोग वो कह रहे थी कि इस में आपको आपरेशन करना पड़ेगा आसरम कहुंचने में परमात्मा का नामदान मिलिया और जो उन्होंने मुझे उप्देश देने के बाद उन्होंने आसरवाद देने के बाद तक छण में मेरा यह रोक वही के वही दर्द बिल्कुल ठीक हो गया भक्ती सभी करते हैं लेकिन उप्रोक्त लाब सिर्फ सत्भक्ती से ही प्राप्त होते हैं आज भी सत्भक्ती करने वाले हजारों लाखों लोगों को शास्त्र अनुसार भक्ती का अद्भुत अनुभव प्राप्त हो रहा है आईए जानते हैं ऐसे ही लाखों नीता देवी जी आप कहां से हैं? मैं जारखंड से हूँ, रामगर जी ले से हूँ संत्रामपाल जी महारास से नाम दिख्षा आपने कब ली? चार जनुवरी दूएजर अठारों को संत्रामपाल जी महारास से नाम दिख्षा ली आप क्या भक्ति साधनाई करती थी? आते थे पूरा बाजे गाजे के साथ, लेकिन उससे भी कोई भक्ति ने, मतलब हम लोग का लाव नहीं हुआ, उसी दिन जिस दिन छट बर्त था, उसी दिन मेरा हस्बेंड का दो जगा पूरा भयानक अक्सिडेंट से पायर तूट गया, उस समय भी बोले कि हम लोग जो छट म चना से कीनर थी, हमको दस्वे महिना में पता चला, उसके बाद सरकारी अस्पताल, गोला सरकारी अस्पताल से एक डॉक्टरिन है, हमको बोली कि रानी चिल्डरन, लब डॉक्टर से आपको बात करवा देंगे, वहां सही तरीके से ओप्रेशन होता है, तो फिर रानी चिल् से जो डॉक्टर है, वह बोली कि 55,000 रुपया लगेंगे आपको, उसके बाद अश्ट्रा खर्च आपका दवाय का अलग से लगेगा, सारे खर्च अलग से लगेंगे, सिर्फ ऑप्रेशन का 55,000 लगेगा, तो हम पूरा अस्मंजस में पढ़ गए, हम उतना पैसा कहां से प सब्सक्रा कीए दिए, लिए खिए तो मितिंग रखा गया था, हम वहां पे गया, तो हम वहां पर बहुत सराब कर بहुते हैं, उसके बाद वहां प्योंपर कि थीक कर दो तो फिर हम बोले ठीक है थाना परभारी को बोले तो फिर मेरे गाउं से एक मतलब संत्रामपाल जी महराज से मतलब नाम दिछा ली हुए उनका नाम है राधादासी वह हमको साइड से मतलब पकड़ के लाई उदेदी हमको पुस्तक दिभक्ति से भगवान और अंध सर्धा भ मतलब परनाम की रात में गयारा बारा बजे बहले है परमात्मा हम पूरे बजरंगवली का भग छट मां कर खक गये बजपना के और मंस में प्रमात्मा हमको इतना दूखीत कर रहे है तो आप अगर सच्चे परमात्मा है तो हम सुबह ना जो दीदी हम को ले जाने वाली है सरन में तो मेरा मतलब पती भी साथ में जाए हम लोग बाल बच्चे आर अच्छे से गरहन करें तो मेरा मतलब पती ना राते सराप पी किया था बोले हमको ने जाना आपको जाना है तो जाओ हम ले जो भी हो जाएगा हमको मैला भी खाना पड़ जाए लेकिन हम जाएंगे तो मेरे से पहले तयार होके जो संतरामपाल जी महराज के नाम दिछा लिये हुए राधाधा सी उसका घर गए उसको बुला कि लेते गए उसके बाद हम से पहले हुest नाम दिछा लिये हैं मेरे पती के बाद हम लोग भी ले लिये सारे मतलब एक मेरा बेटा है दस साल का उभी लिया और हम लिये मेरे पती लिये जैसे कि आपने बताया कि आप में बहुत ज़्यदा दुखों का पाहर टूड गया था दुखों के निवारण के लिए आपने संतरामपाल जी महरा से नाम दिख्षा लेने के बाद आपको लाब भी मिले सर जी बहुत लाब हुए मत पुछिये मतलब परमात्मा के सरन में आने से हमको बहुत लाब हुए पहला लाब यह हुआ कि मेरे बेटी कीलर थी वो तो मतलब हम पैसे जमा किये हुए थे पर हम नाम दिछा लिएं उसके बाद नो दिन जैसे हुआ मतलब तेल उल लगाने लगें तो अचानक सा पूरा जिस तरह उप्रेशन होता है धीरे धीरे अपने उप्रेशन हो गया उसके बाद दसवा दिन जैसे हुआ मुसको तेल लगाया तो जिस तरह लड़की का रूप धारन होता है पूरे हो गया तो पूरा रोने लगे मेरा गाँवाला तो पहले पूरा घर में बताए हुए थे तो बोल रहा था कि इसका बेटी मतलब कीनर है कौन ले जाएगा इसको क मंगा पूक होज़ी अगया था घर किमोंटा बैर कर दीफ hora कि अधी किष्वेश शरीन उसके मुद्टशांब साथ स्पश्वाला भान दिटने दनाहिशा है जा गया तो ऐसे हो गया तो घर मेरा बेटी कीनर ठी थी खींछाना कोई टो प्द्टानी आपका घर में द भी दौता लोग चमत्थी मतलब करता है जादुगरी करता है हम बले व ऐसा कोई बात नहीं हम लोग संत्रामपाल जी महराज के सीचे हैं वह पूर्म परमात्मा आये हुए हो ही मेरा बेटी को ठीक किये हुए तो फिर मेरा पापा लोग भी देखे आके उस उन लोग भी आया पर दिरे दिरे उनोड सत्संग को समझा, हम लोग जब परमात्मा है, इस सचे परमात्मा कि जो मेरे नतनी को इसा बड़ा इतना बड़ा चमतकार मालिक कर सकते हैं, तो हम लोग पर एभी रजा करेंगे, फिर मेरे भाई लोग भी सब दिरे-दिरे मतलब अपने जाने लगे, उसके बाद सत्संग सुना, उसके बाद क्या बोलते हैं, उन लोग भी नाम दिछा लिये, पुरा मेरा माइक के लोग भी सब कोई ले लिये, और दूसरा लाव सर जी यह हुआ कि मतलब मेरे बेटी च्छत के उपर से माथे के बल पे सीड़ी में तीन टककर होते हुए गीरी, तो तीन घंटे तक बेहोस हो गई, उसके बाद हम लोग सुचे कि मतलब यह तो बचेगी नहीं, लेकिन फिर गुरुजी से डणवत पर नाम की हैं, हम लोग पूर्म परमात्मा के सरन में ऐसा तो कभी नहीं हो सकता है, उसके बाद फिर अभी नाम दिछा नहीं लिवी थी, तो नहीं दिल वाएं थे, उसके बाद परसादी खिल वाएं, उसके बाद होस्पीटल ले गएं, तो होस्पीटल में भी कोई रूइपोट नहीं आया, बोला बेची बची को कुछ ने, थोड़ा सा दर्द है, उसके बाद थोड़ा मड़ा दवा लिएं, फिर घर में आके आपको बहुत अदभुत लाब मेले। तो जो दॉर्सक आज आपको TV पर देख रहे हैं और बो भी संत्राम पाल Jhardasi महारा से लाब लेना चाहते हैं तो उनको क्या करना होगा। संत्राम पाल जी महारा से नाम दिख़र लेने से दूर हो गया। उस तरह आप भी देख रहे हैं, आप भी नाम दिच्छा लीजिए, और जिस तरह मेरा दुख दूर हो गया, उस तरह आपका भी दूर हो जएक इसे नाम दिच्छा कैसे ले जा सकती है। अब जगत गुरु तत्वदर्शी, संत रामपाल जी महराज जी के सत्संग के माध्यम से उस अध्वितिय आध्यात्मिक ज्ञान के बारे में जानते हैं, जिसके माध्यम से आप भी प्राप्त कर सकते हैं ऐसे आध्यात्मिक, मानसिक और भौतिक सुख जो अभी तक आपने सिर्फ मीरा बाई, ध्रुव, प्रहलाद जैसे कुछ ही भक्तों की जीवन कथा में सुने होंगे अब सुनिए तत्वदर्शी संत के संग, शास्त्र नुकूल भक्ती सत्संग, ऐसा अध्यात्मिक ज्यान, जिसका है सर्वधर्मों के पवित्र शास्त्रों में प्रमार्ण। जिवा देखता है, तो इन पंच्चों नारिया न तो गेलें फिर हर एक नारी छोटी का जंगन में दा दोना लाया, वाटी जी ओज, मिना ग्यान के डले जो डोरे थे, प्रमातमा कहते हैं, फिर वहां जाकर बेठिया, कबिर साब कहते हैं, कबिर ये मन के मारे बन गए, और दो बच्चे थे छोटे-छोटे, एक तीन वरस का, एक वरस का, प्रेड़ना होगी, घर छोट का चुला गया, सादू बन गया फकीर, किसी संत का फस गया, प्रमातमा के पाने के विदी संत बताते हैं, सब को पता है, वो फस गया से नकली, ना थक है, उसने पाड़ी ये कान बना दिया, बड़ी बड़ी डाड़ी लटा रखा दी, बारा वरस होगे, फिर उसको कहा, के लिए बिटा तो कुछ बिक्षा मांगे ला, बारा वरस के बाद, वो बिक्षा मंगन गया, बिक्षा देने आई, उसको एक बहन, उसका छोटा सा वालक, एक तनतवा गोजदी मे पत्नीर गर याद आए गया उस बारा वरस के बाद, उसने सोचा तो भी छोटे-छोटे बालक छड़काया था, और इस एक लिए और वरत के उकर पाले वह इसका पती ना होता है, उसको आपरेडर ना फिर बरगी, क्यों ग्यान दता है नहीं, वसको के ड़ले डोड़ राख ऐसे उस दिन उसका उतर रहा होगा थोड़ा वह तो याद आएगी उसके, उसने सोची मेरी पत्नीर ने बालक कैसे पाले होंगे, तो उसके मन में जो काल प्रेर ना मन की, इन्हों आगी, कि एक बच देख के ताना चाहिए, वो मर्ग एक जीव है, तो वो चला एक बार अप आखिर में जोड़ी फैक का है, उसने यही फैसला किया कि एक खेतों में देख आउंगा मैं, खेत थे उनके किसान था, कि वहां पचा लग जाएगा, खेतों में काम कर रहे होंगे, तो जीव हैं ना तो मैं आवे था अपने खेत की तरफ, वहां उसकी पत्नी और उसका थोटा, वह खेतों में अपने अपने खेतों में काम करें थे, बटवारा कर रहा था, अब उसके देवर ने कहा उसकी अपनी बाबीता ही कि मेरा भाई आवे हैं, वह कहने लगी तुम मजाग मत करें, अगर सारी अंतने यह वाची मात लगे, मेरा क्यूं याद दिवाव है उन्हें बोला साची को हूँ देख वान लोग रहा हूँ, वह बोली ना, युद बाबाजी है, वह बोला चालता लगे है, उससे कैसी, अबारे खेतां के नहीं बाब्यां के कामान का, वह पाओगा, वह बोली रहन दे, वह कहने लिगा, देख तु मेरा थुड़ा सा, वह ब ने, दोनों का साधला मैड थी, डोड़ा, और उसके दो फुट, तीन फुट अंदर, बाबाजी अले खेत में एक सीसम थी, अच्छी, मोटी, भारा, वह बोला, मैं इसने कवाड़ियत काटूंगा, और तू शोर मचाय दिये, अगर आज मेरा पती होता, तू कैसे काट लेत के सीसम कट रहे थी, वो उसके लाग्या मारने, वह लगी सोर मचाने, क्यों काट है हमारी सीसम ने, वो उन्हों काया मेरे खेत में है, वो उन्हों काया मेरे खेत में है, वो उन्हों काया मेरे खेत में है, तो फिर उसने जो बतला हुए थी बात हो, सारी उंची उंची लाग जवार खड़ी थी उची उची खेती उसके महां कबड़ गया को सुनते हैं लो जानते के बोलेंगे। उड़ा सुनी उन सारी कानी दाकि उता भाई मारी सिसम न काट रहे हैं। वह कई रही थी कि देखो आदमरा पती होता तू के काट लेता देख शरी आमनों के मेरे खेत में। तो उसने सोची तो भाई बात बेगाट दीशने महारी सिसम काट रहे खेत के मैं। अरा अपनी बतावे। एक दंबार आके रहे एक लिए नहीं है मैं भी आलिया हूँ। अब उसका भाई उनके दो बात त्या पसम बतलाई भी थी। वह भाई तू कोण भाई भी बीच में ना बोलागर किशेगा ना पिट्टेगा तू जाड़े। वह भाई मैं सिसमाड़ा हूँ। मैरा भाई शाथ है तू कि पुझे पाणे भाई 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 शाथा तू कोण के उसके पास गया। एक बाल कहा थे बाद बाल कहा थे बाद में प्लाना हो और मरा भाई मन पिछानता को ना अर मारी सीसम काट लाए रहे ना आई ना कर दिया काम जब में मशीन फेर दी आके नहीं बोला देख ओए हूं नहीं बोला आई ये रमरा भाई सीने लगा लिया थोटे बाई नहीं बोला समाड तरी सीसम ने उड़ा पकड़ा दिया बाई ने ओगा बाई जैसे थे अब कबीर छाइब कहते हैं मन के मारे बढ गए बन तरव वस्ति माँ कैं कये कबीर के करो इम नन थे मानना मनन भगवान के घ्ञान ते अब युँ बकवाद करके देखाए यह मन ऐसा थे जिय नदे प्रमात्मा कहते हैं इनको तू यहीं घर पर रहे कहते हैं आत्मा जब इस ती दिन मान लेगी तो फिर कित रहे तू यह संसार के बारे मिश्गान से पता लग जागा हम कुछ दिन के मैमान हैं परिवार हमारा एक संसकार से जुड़ा हुआ है प्रमात्मा के बच्चे हैं इनक हमने उस परमात्मा से दिये हुए जो मालक देता है धन उसके आध आरशेरी की परवर्स भी ना करते हैं तो भी हम दोसी हैं क्योंकि जैसे एक नोकर होता है और उस नोकर को मालक पूरा जेब खरस देता है उसके बच्चों के कपड़े लान का खाना खिलान का और उस में से अपने बच्चों से भी अधीक प्यार देता है मालक के बच्चों को और उसके दोरा दिये हुए धन को उन्हीं परवे करता है तो इसी परकार ये सभी उस परमात्मा के संसकारी हंस हैं आपका करतो बनता है इनकी पालन पोशन उस मालक के दिये हुए उसको धन से लेकिन इन उन बत्चों को इतना प्यार करती है, अपने जैसा ही, और जब उसको वहाँ से इतना नोकरी छुट जाती है, फिर जाखती भी ना उसकी तरफ उसको पहले पता था, मेरे नहीं है, लेकिन माली की तो है, उन से भी प्यार रखना है, ऐसे भाहो बनेगा आपका एक दिन, ये सत कर मान लियो, इस ग्यान से बनेगा, और भक्ती की सक्ति आपके इस मन की बकवादों को सथिर कर देगी, नोकी नोबात है, तो फिर डगमगान की दुरूद देना अपड़े, बकवाद चोरी, जारी, ठखगी, और रस्वत खोरी, किसलिए करेंगे, करम फोड़न है, जो पर रह जाएंगे, यह बहुत लंबी कथाए हैं, और जो दास आपको बताना चाहा था, कि यह इस परकार उस परमात्मा की भक्ती से, ज्ञान से, और इस तत्व ज्ञान के अंदर यह सारा नरनाइक ज्ञान है, इस से आपको उस परमात्मा के पाने में घर बैठे ही सुईदा रहेगी, जैसे कबीर साहब कहते हैं, कि टंब करें, डूंगर चड़ें, अंतर जेनी धूल, अर्जग जान यो बंदगी करें, यो बोवे सोड़ बबूल, जैसे एक उंचे से टीले पर बैठे हैं, अगर बाबाबाजी हम ने देखें कई जगें, जा सब ने दिखें, दू पूछो डावा सुरू हो जागा, उड़ा उसका स्रम बने जागा, प्रमात्मा कहते हैं, ये साधना है, कहते हैं, डूंब करें, पाखंड करें, डूंगर चड़ें, उंचे बबठेंगे, और अंतर जीनी धूल, अंदर नो की नो पांच नारी त्यार वैठी, और जग जान बाग कर गुफाओं में बढ़ जाते हैं, उसी उसी साधू और बोली, सर दालों ने सोचें, मात्मा पढ़ जाए है, वो हो ये तादमियां के दुरसन भी ना करता, कविर साहिब कहते हैं, केले की कोपीन है, तनपय का पड़ा भी नहीं, केले का पत्ता बाइंद रहा क्या पड़ दे पै, केले की कोपीन है, फूल फान फल खाईं, और नरका मुक ने देखते दूबसती निकटनी जाईं, वो जंगल के रोज है, जो मनुश्यों बढ़ के जाईं, निस दिन फिर उजाड मेनों बगवान पावन आई, डेरे डंडे खुसर हो, खुसरे ले ले ना मो दोस्त, जिन धरू और पर लाद को तुम पार मानते हो, ये गरमे रहे, इनका ब्या हुआ, बालक बच्चे थे, फिर सथ-साद ना करो, जिस सतर की उनने करी, और वो गरमे करी, उनको तुम दोस्त मानते हो, और दोसाद ना बताएंगे, डेरे डंडे खुसर हो, यदी गर जानते हैं, या केवल बाल बिरम चेरी रहने से वगवान मला है, तो दुराचार बुरा बताएंगे, वगवान ने, कहते हैं, डेरे डंडे, खुसर हो, ये खुसरे लेना मोक्स, थारे दुलू पर लाद भी पार होगे, फिर गरश्ती में के दोस्त, तो इस परकार पर मातम ये सत्य है, और सास्तर अनुकूल है, इसको गरन करो, अपना के लान करवाओ, बो सत्कूर देए, परम पिता परमातमा, पूरन ब्रम, सर्वस रिष्टी रचनहार कबीर परमेश्वर जी की, असीम के रपासे, आप पुन्यातमाओं को ये सत्संग सुनने को, पराप्त हुआ, सौब आगे हैं आपका, आपको ऐसे समय में मानों स्रीर पराप्त हुआ, जिस समय में परमातमा ने, ये मोक्स मारग, ये थारत बक्ती मारग, सत सादना, सत ग्यान, अब सारवजनिक करने का आदेश दे रखा था, बुन्यातमाओं सत्संग में आने से पराणी को ग्यान होता है, ये मानों स्रीर अन्य पराणी की तुलना में, कितना बिन है, इसमें हमें कितनी सुधाएं पराप्त हैं, इसका कारण क्या है, वही आत्मा पहले मानों स्रीर में थे, अब वो चले गए पसू और पक्सियों की योनियों में, वो क्यों चले गए और क्या हम नहीं चले जाएंगे, तो यदि हम भी उन योनियों को प्राप्त करेंगे, तो कितना कष्ट आप जी को होगा, अब तो आप मानों स्रीर प्राप्त हैं, सबसुद्ध हैं, उपलब्ध हैं, जिस कारण से आपके कभी भी मन में ये बात नहीं आती, कि जो प्राणी कुट्टे और गधे, बैल, भैंस, कीडे मकोडों की योनियों में कष्ट उठा रहे हैं, ये क्यों इतना दुखी हैं, हमने एक साधारन सी सामाने सी सोच बना रखी हैं, कि ये तो कुट्टे गदे सुवरत ऐसे ही दुख पाया ही करते हैं, और हम आगे चल पड़ते हैं, अपने विचारदारा को कहीं और ही सेट कर लेते हैं, ये सब अभाव किस कारण से हैं, ये सब सोच, ये हम इदर ध्यान नहीं देते हैं, इसका कारण क्या है, इसका कारण है कि हमें सत्संग नहीं मिला, और सत्संग मिलता है सत्गुरू से, और सत्गुरू का अभाव, अमारे लिए बहुत बड़ा हानी कारक रहा है अभी तक, जब तक आप जी को सत्संग प्राप्त नहीं होगा, आपकी दारना एक जड़ साधान की तरह उन परती दिनके कारियों में ही बनी रहेगी, आपकी आस्था उनहीं में बनी रहेगी, जैसा कि हमें तत्वग्यान होने से पूरों, हमारा जो दिन दिन तरिया थी, जो हमारा उदिस्से था, टार्गेट सा, वो क्या था, बच्चे थे, शिक्सा ग्रहन करेंगे, अच्छी पोस्ट प्राप्त हो जागी, व्युहा हुआ, संतान होगी, इनको पाल पोस्ट देंगे, इनका व्युहा कर देंगे, बस फिर हम बेस्सक मर जाऊएं, हमारा काम पूरा हो गया, इतना ग्यान था मैं, मानुस जीवन का क्या इतना ही कारिय था, यह तो पसू पक्सी भी करते हैं, और मनुस से ज़्यादा प्यार से करते हैं, एक बंद्रिया अपने बच्चे को सीने से लगाए फिरती है, उचल कोद मुचाती रहती है, एक चिडिया अपने बच्चे के, एक पक्सी अपने बच्चों को आहर खिलाता है, पहले जंगल से अपने मुख में बरके लाता उनके लिए, और अपने मुख से निकाल कर उनको देता है, इतनी मम्तावन के अंदर भी है, और यही करम अगर मनुस का था, तो फिर क्या फाइदाश मनुस जीवन को इतनी स्विदा देने का, इसका मूलू देस्या कुछ और है तो आपको सत्संग से पता चलेगा, और हमें भी फिर सत्संग से पता चला, जो भगत आत्माए अन्य संतों के पास जाते हैं, वो भी सोचते हैं कि हम सत्संग सुन रहे हैं, यह उनकी बहुत बड़ी भूल है, उनके पास सत्संग नहीं है, दास यह कहे कि इस बर्मांड में, 21 बर्मांड में, इस दास के अतिरिक्त वरतमान में किसी के पास सत्संग नहीं है तो ये बात बले ही बगत समाज को खटके एक बार लेकिन ये सत्से परिपूर्ण है और दिरे दिरे इसकी सार्थकता इसकी सत्ता आपके पास पहुंचेगी फिर आप इस दास के इन वजनों को सुनकर आँखों से आसु भाया करोगे कि सच मुझ वो ग्यान था उनको कैख है का पता नहीं लाखों लोगों को वर्मिद किये बैठे हैं वो लोग अब सत्संग है या ए सत्संग है इसका ग्यान कहां से होगा उसके लिए प्रमात्मा ने स्वेम आकर के ग्यान दिया है कबीर बगवान ने कबीर परवेसवर्दी ने उससे में वो प्रमात्मा स्वेम सत्गुरू रूप में आये थे लेकिन वो प्रमात्मा भी थे वो आते ही इस लोग में इस उदेसे से हैं कि मैं अपने बच्चों को अपनी आत्माओं को अपनी जानकारी स्विम बताओं सत शत बताओं सत्जी साधना इनको बताओं और ये इस साधना इस विज़ी से करके इस करकारिक मरियादा में रहकरके यह यहां काल के जाल से निकल कर सत लोग आ जाए प्रतेग युग में कबीर परमातमा आते हैं और यही इत्हारत गयान जो दास आपको सुना रहा है यह उसी प्रमेश्वर कभीर जी का दिया हुआ है और दास ने उनी की करपा से कभीर प्रमेश्वर जी की रजा से गुर्देव की दया से इस ग्यान को यथावत समझा है और वो आपको सुनाया है यही ग्यान प्रमात्मा चारों योगों में आते हैं हमें सुनाने की चेश्टा करते हैं लेकिन उस सמें हम उस परमेश्वर पर विश्वास नहीं करते क्योंकि सत्युक्त रेता दुआ पर में हम दुखी नहीं होते मानों दुखी नहीं होता उसमें विशेश स्विधाय रहती है सत्युक्त में तो बहुत ही पुनकर्मी प्राणियों का जनम होता है वो पूरवजनम की बगती युक्त होते हैं आप जी को केवल वही प्राप्त हो रहा है वर्तमान की साधनाओं से आपको आगे मिलेगा जो तुम कर रहे हो तो इस कारण से वे प्रमात्मा के उस यथार्थ ग्यान को सविकार नहीं करते क्योंकि वो दुखी नहीं यही सतीती त्रेता में यही दुआ पर तक रहती है और कलियुग के पर्थम चरण में भी बहुत ही ठीक सी अच्छी सी आत्माओं का जनम ही होता है और यही दसा उनकी रहती है दूसरा कारण यह होता है कि हम ए सिक्षित होने के कारण सदगरंतों से ए प्रिचित रहते हैं और जो हमारे धर्म गुरु हुआ करते हैं और पहले थे वे एक भासा विशेश से तो प्रिचित होते थे लेकिन सदगरंतों की सच्छ से उस यथारता से वो ऐ प्रिचित होते थे वो हमें केवल दंत कथा लोक वेद सुनाया करते थे और अपना अग्ञान अनुभाव ही हमें सुनाया करते थे और बोला करते हो संसकर्त और सभी सदगरंत संसकर्तम ही लिपीबद थे बासा संसकर्तम तो हमने ये दर्ड विश्वास था कि हमारे जो धर्म गुरु हैं ये जो ग्यान बता रहे हैं ये विद्वान हैं संस्कृत भासा पड़े हैं इन्होंने सद्गरंथों को ठीक ठीक समझा है छो तुमारे धर्म गुरु हैं किसी भी धर्म मज़ब के ये अपने सद्गरंथों से भी प्रीचित नहीं हैं ये कोरी जूट बोल रहे हैं इनका उदेश से कियो मनी मेक है आपको भरमिद करें ये कियो पैसे के स्वार्थ के लिए आपको मिस्काइड करते हैं जो ना करने की किरियां ये आपसे करवाई जा रही हैं और जो ग्यान ये बता रहे हैं वो व्यर्थ है वो सास्त्रों के विरुद है ये तुम्हें तीनों गुणों की पूजा का विद्धान बताते हैं जैसे हमारे आचारिये पुईतर हिंदु द्रम के आचारिये संक्राचारिये मंडलेशवर संत महराज जितने भी थे उन सब को प्रमात्मा कहा करते थे कि ये तुम्हें तीनों देवतारजगुन बर्मा, सद्गुन विश्नु, तमुन शिवजी की जानकारी भी सही नहीं दे रहे हैं ये इनको बर्मा को छोड़ कर बगवान विश्नु और बगवान शिव को संकर को ये अज्रो अमर बताते हैं इनकी मर्तुन ही होती मर्तुन जे कालज शर्वज और सर्वेश्वर बताते हैं ये जूट बोलते हैं और इन तीनों गुणों की पूजा गल्ट है कभीर प्रमात्मा कभीर जी कहा करते थे प्रवेश्वर जी तीन देव की जो करते भगती उनकी कदे ना हो ऐ मुक्ती गुन तीनों की बगती में ये बूल पडो संसारे कहें कबिर निद नाम बिना कैसे उतरो पारे तो उस समय प्रमात्मा जो ये ग्यान कहा करते थे कि इन तीनों देवताओं की बगती से स्री बर्बा, स्री विश्णो, स्री शिव जी की साधना से आप जी की गती नहीं हो सकती आपका मौक्स नहीं हो सकता और जो नाम तुम्हें ये देते हैं हरे राम, अरे कर्शन, रादे रादे शानमलादे, सिता राम ओम नमे सिवाए, ओम बगवते वासु देव नमे और भी अन्ये सेंसर नामा विश्णो जी का मौना का आपको दे रहे हैं ये मंतर वास्त्विक नहीं है और वास्त्विक नाम के बिना जीव का मौक्स नहीं हो सकता रोगी है, उसको ये थर्त और श्थिक नहीं मिलेगी, उसका रोग कैसे नास होगा और उसको कोई ऐसे बांग खिलाव है और कहता है, मैं तेरा रोग नास की दोई दे रहा हूँ तो वैद की और श्थिक वैद ही बताता है तो उसे में हम एष एक्सित थे प्रमात्मा पर ऐ विस्वास हुआ उनके ग्यान पर और हमारे धर्म गरूँ जो हमें टोटली सारा का सारा सास्तर विरुद ग्यान और साधना समाधान बता रहे थे उस पर हमें विस्वास रहा तो उसमें कलियों के प्रारम में भी बहुत सी अच्छी आत्माओं का जनम होता है जो हमारी उमर के हैं इनको पता है आज से पचास वर्स पहले जब हम कुछ जानने योग हुए थे छोटी आईउ में उसमें के लोगों के विचार उनके अंदर कितनी सेहन सीलता आपस में प्यार भाव और वो तक्रीवन सभी ठीक रहते थे सवस्त भी रहते थे उनके परिवार भी सवस्त रहते थे कोई विसेस आपती नहीं आती थी एकाद परिवार को छोड़ कर तो वो अच्छी आत्माएं थी उनके पिछले जनम के संसकार ही उनको प्राप्त थे और वो बिलकुल बगति भी नहीं करते थे क्योंकि दास का जनम जिस वरनमे हुआ है इसकी सांजाट वरनमे तो बगती नहीं करते थे तो वहां से खूब रिचीत है उन विक्तियों से अच्छी आत्माई थी, कर्मठ थे, उनका विध्धान के उली इतना ही था अपना कर ले और खा ले, लेकर दे दे इसमें वो दर्ड थे, लेकिन भगती का असपास नहीं थे, और फिर भी सबको सारी सुईधाई थी, बच्चे भी ठीक थे, उनके आगे संताने भी थी, एकादे को छोड़ कर, और वो बिलकुल भगती नहीं करते थे, सारे दिन वोका पाड़ें, तास खेलें, या कि मैं और ब के हो गया को, सारे गाओं में दस बीस वक्ती को दानमिक से, वो अलग बात है, वो बगती करते हों, वो भी जैसे लोकवेद की, तो कहने का भावी है कि वो अच्छी आत्माई थी, और वो साध ना करते या ना करते उनको सबस्वित हैं प्राप थी, तो ऐसे ही, प्रमात्मा जब आए, तीनों योगों में और चौथे यो कल योग में, उस समय ये प्राणी गणा दुखी नहीं था, और प्रमात्मा के उन बचनों पर विश्वास इसलिए भी नहीं हुआ क्योंकि वो ऐसी सिक्सित थे, और जो विशेश थोड़े बहुत दुखी थे, वो प्रमात्म की सरण में आए और सुखी होगे, अन्ने जो ठीक उनका स्विधा थी, वो प्रमात्मा की सरण में नहीं आए, केवल दुखी दुखी विक्ती ही कबीर प्रमात्मा की सरण में उस समय आए, और वो ऐसी सिक्सित होने के कारण भी प्रमात्मा को प्रमात्मा नहीं मान सके, उन कि उस समय परमात्मा दोरा बताएगी साधना को हम सभीकार नहीं कर सके क्योंकि जो साधना ए अन्य विक्ति जो परमात्मा कबीर जी की सरण में नहीं आये थे जो अन्य जो भी साधना कर रहे थे वो उन से भी उनको रहा थी पूरी लेकिन वो सोच रहे थे इस साधना से हमें रहाता है वो थे उनके प्रहरब्द के संसकार उन ही से उनको जो कुछ हो रहा था उसी से वो संतुष्ट थे कि मैं जो मंदिर में जाता हूं इसी से मुझे लाप है कोई मैं गाहितरी मंतर जाप करता हूँ इसी से मुझे सब कुछ मिल रहा है तो ये उनके तत्वे ग्यान के अभाव का कारण था उनको तत्वे ग्यान नहीं था और जो दुखी थे महा दुखी थे वो कबीर साहिब की सरण में आका सुखी हो गए उनको सिर्फ इतना साहरा मिल गया कि हमें ये सिद्ध पुरुस है और हमें रहत मिल गी दूसरे दुखी नहीं थे वो आए नहीं कहने लगे हमें तो जो साधना करें वो बिलकुल सही है तो इस परकार इस तत्वे ग्यान का अभाव यानि सत्संग की कमी और ऐस इक्सा ये अमारे लिए अभी तक आड़े अड़ी रही भगवान के पहचानने में और भगवान के इस ग्यान को जानने में अभी आपने सुने जगत गुरु तत्व दर्शी संत रामपाल जी महाराज के मंगलमय सत्संग प्रवचन आईए अब सुनते हैं उन भगतों के अनुभव जिन्होंने संत रामपाल जी महाराज के प्रमानित ग्यान से प्रभावित होकर नाम दीक्षा लेकर अनेको लाभ प्राप्त किये बेंजी नमस्कार नमस्कार सर क्या नाम है आपका रानी सुनिता सुनिता जी कहां से आई आप मैं राजपुरा डिस्टिक पट्याला से फ्रों पंजाब से हूँ आप संत रामपाल जी महाराजी से कब जुड़े मैं 14 मई 2017 से ग्रुजी से जुड़ी हूँ संत रामपाल जी पेंजी संत्रामपाल जी महाराजी से नाम देख्षा लेने से पहले आप क्या वक्ति साधना करते थे? पेंजी आपको ये करम दंड लग जाते हैं। ये सब कुछ क्रिया करती थी, लेकिन वहां पर एक भगजी मुझे मिले, जिनका नाम सुनिता है, वो यहां के कॉंडिनेटर है, तो उन्होंने मुझे एक दो प्रशन पूट किये, तो मुझे उनकी बाते भी अच्छी लगी, तो उन्होंने कहा कि ये जो जिनकी आप इश्रा पूट करने के बाद, उन्होंने मुझे कहा कि हम आपको अपने साथ ससंग में लेकर चलेंगे, सर ससंग में जैसे वो मुझे ले जाने लगे, तो कुछ दिन पहले उन्होंने मुझे बताया था कि हम आपको संडे को ससंग में लेकर जाएंगे, लेकिन सर मेरे घर में कोई प प्रमेश्वर जी ने ये सब कुछ बताया कि उनको कैसे बेडियों से बांध कर उनको बांधा गया, कैसे उनको अगनी में जलाया गया, कैसे उनकी जोंपड़ी में आग लगाई गई, तो उन्होंने कहा कि मैं आपको कुछ दिन बाद ग्यान गंगा पुस्तक दूँगी, सर उन्होंने अगले दिन मुझे ज्यान गंगा पुस्तक दी, जिसको मैंने ना तो पढ़ा, ना मैंने कुछ किया, उसको शाम को में अपने घर लेकर आई हूँ, रात के समय में मेरे ससुर के साथ मेरे हस्बेंड की लडाई जगड़ा हो गई थी, जिसके वज़े से वो घर से चले गए थे, लेकिन मैंने क्या कि अपने रूम को लोग किया, और साड़े 11-12 बजे के बीट्वीन ही सर मैंने उस पुस्तक के सेंटर वाले पेज को रीड किया, जिसमें से अंबाला वाले एक भगजी थे, जो धन्धन सत्गुरु जी से जुड़े हुए थे, मैंने उनका को बोला कि ऐसा हो नहीं सकता, आप से पहले मुझे दस दिन हो गए अपनी मुमी जी को ये कहते हुए, कि मैंने नाम दिक्षा लेनी है, लेकिन वो कह रहे हैं कि आप ये नाम दिक्षा नहीं ले सकते हैं, तो फिर सर मैंने, जैसे ही मैं वो करनक वाली बाल टी उठाके सामन नो बजे की बात है तो सर मैंने उनको कबीर साहिब जी को ही डांटते हुए ये कहा कि आप मेरे साथ चलो मैं आपको पुछवा देती हूं कि मेरी मुझे नाम दिक्षा नहीं लेने देंगी कबीर साहिब जी नापको साक्षा दर्शन दिये यहां तक कि सर वो मेरे पीछे थे और मैं उनके आगे थी और यह सब बाते करते करते मैं अपनी मुम्मी जी के पास पहुंची हूं और उनसे मैंने धीरेज बंधाते हुए काया कि मुझे दस दिन होगे आपसे यही बात कहते ह हुए कि मुझे नाम दिक्षा लेनी है तो उन्होंने तुरंथ हामी भर दी और शर मैंने फिर 14 मई 2 हजार सतारों को संत्रामपालजी महाराजी से नाम दिक्षा लेने से पहले आपने क्या साधना है कि सर मैंने 10-12 साल की उमर में ही मैंने वरत रखने शुरू कर दिये थे मैं विश्णु जी को सबसे ज़्यादा अपना इश्ट मानती थी, जैसे कि मैं खुद भागवत पढ़ती थी, शिपरान पढ़ती थी, तो मेरा ज़्यादा टैच्मेंट क्रिशन जी से था, तो मैं उन्हीं की उपासना करती थी, और फिर मैं मंदिरों में जाकर भी संध्या करना, पूजा पाठ ये सब कुछ क्रियाई करना, जैसे कि कोई व्यक्ति बिमार है, उसको मैंने भागवत का पार सुनाना, गउं बिमार है, उसको भी भागवत का पार सुनाकर उनको, उनकी मुक्ति करवा देना, और फिर मैं गुर्द्वारे में भी जाकर प्रशाद बना अने करती थी पिर मेने हमारे यह पेक नलास जिसको बोला जाता है जा शिव कैलाश में नंगे पाओं अपने घर से नंगे पाओं तक का मैं squ PhD करती थी कोई भी मंधिर हूं कि मैंने कोई भी ऐसा संत नहीं है जिसकी मैंने साधना मतल की जिनके मैंने ससंग ना सुने हो सर जैसे कि मुरुदुल गोस्वामी जी यहां देव की नंदन ठाकुर जी महाराजी जंडा ग्रॉंड में आये थे तो मैंने उनसे भी प्रशन किया था कि मैंने गले में कंठी माला धरन की हुए है पर फिर भी मैं प्याज लसन वगएरा खाती हूं तो उन्होंने का था पीजा खारने वालों तुमारा तो पीजा भी यहां क्रिशन जी सुईकार करेंगे तो मेरी कॉमन सेंस यही थी कि श्रीमत भागवत में लिखा हुआ है कि जिनके गुरू नहीं होते उ क्योंकि सभी विश्णु को बड़ा बना देते थे को शीव को बड़ा बना देते थे यहां तक कि दुर्गा के भी मैंने देखा तो फिर मैं यह कहती थी वो मुझे एक दिन का फाल दे दे, उनके पुत्र की जब गर्दन काटी, काटी गई दुर्गा जी के पुत्र गणपती जी की, तो उनने चंडी रूप धारन कर लिया, लेकिन हमारे दुखों के लिए वो ऐसा क्यों नहीं करते, तो मेरे यही प्रशन होता रहता था सभी से, तो वो कहते थे, बेटा, आपके पाप जादा हैं, जिसकी वज़े से आपको ये चीजे फेस करनी पड़ती हैं, सर मेरे को कहीं पर भी सैटिस्फेक्शन नहीं हुआ कि कि किसी का भी ज्यान अच्छा हो, जो मेरे क्यों शब्द को खतम कर दे, सर। बेनजी, जैसा कि आपने बताई कि आपने इतनी साधनय की, उसके बहुत अछा कोशन किया है कि मेरे चा कैसे खतम हूई मेरी चाह इसी संत्रामपाल जी महाराजी के शरण आने से हिस्मापत होगी, क्योंकि मैं भागवत उठाती थी, तो ये विश्णु जी कोई बड़ा बना देते थी, यानि कि क्रिशन जी कोई बड़ा बना देते थी, मैं शिव फुरान पढ़ती थी, तो शिव जी कहा देते, म मैंने ये किया, मैंने वो किया, मेरा कोश्चन ही नी क्यों खतम होता था, लेकिन यहां बंदी छोड़ सक्गुरू रामपाल जी महाराजी की शरण आने से, मुझे पता चला कि ब्रह्मा, विश्णु महेश ये सभी नाश्वान है, इनका भी आविरभाव और तिरोभाव हो जग यानि कि मेरा खुद का क्यूं शब्न प्वद को था, वो यही आ के खातम हो गया, कि अर्थार था, मुझे बंदी छोड़ सक्गूरू रामपाल जी महाराज जी मिल गया, मेरा विश्चन होगा, और लाब मुझे यह होए, कि मुझे माईग्रेन थी, मुझे माईग्रे मैं निकलने के बाद मुझे दो दिन हो गए थे लेकिन मेरे घर के मुझे बहुत प्रेशर डाल रहे थे कि तुम्हें हमने जाडा ही दलवाना है सर मैंने उनसे एक ही घंटा मांगा तो नोंने मुझे ये का कि तु दो दिन से कुछ नहीं कर पाई अब एक घंटे में क्या करेगी सर जैसे मैंने प्रथा मंतर मुझे मिला हुआ था मैंने प्रथा मंतर का नाम जाप किया प्रथा मंतर का नाम जाप करते ही सर मैंने देखा कि बंदी छोड़ सद्गूरामपाल जी माहराजी एक बहुत बड़ी किताब लेकर मेरे पास खड़े है सफेद कप्रों में और उन्हो कुछ बोल नहीं पारी थी क्योंकि मेरे फेस पे इतना ज्यादा चिकन पोक्स हो गया था कि मेरी आंखे भी बंद हो चुकी थी तो मैं उनको इशारे में बोल रही थी कि आप मेरी तरफ देखो तो उन्होंने मुझे दो बार ब्लैस किया ब्लैस करने के बाद सर मैंने अपनी औरेडी मेरी आंखे तो बंद ही थी तो मैंने देखा कि मेरे पैरों के पास काल रूप में भैंसा बैठा जिसने मुझे बोला कि तुम्हारा समय खत्म हो गया सर मैंने ऐसे ही हाथ ऊपर रखा और मैंने बंदी छोड़ सद्गूरामपाल जी महाराज जी का ही नाम लिया तब ही बंदी छोड़ सद्गूरामपाल जी महाराज जी आए और वो मुझे घर से बार लेकर खड़े हो गए जैसे मैंने अपनी आँखे खोली देखा तो मेरा सारा चिकन पोक्स दब चुका था और मैं आपको यह बता दू, अगले दिन मॉर्णिंग में, सर मैंने नितनियम का पार्ट जो हमारे मालिक हमें बताते हैं, मैंने वो किया, वो करते हुए ही मैंने जैसे अपनी थाली में खा पार्ट हो गए, उन्होंने मुझे मेरा सारा करम दंड दिखाया कि मैंने कैसे भोका खाया कैसे मेरी चाची जी ने मुझे चूडियां पहना, कैसे मेरे छोटे भाइने मेरे चरन दबाए, कैसे वो सब कैसा मेरी आँखों से आसु नहीं रुक रहे थे, और मालिक ही यह सब क करने के बाद मैं मालिक के पाद डंडोतम किया और अपने गुनाओं की माफी मांगने लगी कि मालिक अब की बार मुझे बख्ष दो मैं दुबारा ऐसा कोई करम नहीं करूंगी जी और कोई लाब सर लाब यही था कि मुझे जो चिकन पोक्स था उसके दोरान मेरे एक राइट अंग फोड़ा हो गया था और मुझे चिकन पोक्स तो दब गया था लेकिन मेरा एक फेस यह जो आप देख रहे हैं मेरा एक जले हुए कागज की तरफ फेस हो गया था जिसकी वज़े से मैंने अ कर आशिरवाद दिया और मैं देख रही हूँ जहां जहां मालिक जा रहे हैं मैंने नजर वहां पीछ्टे तक दड़ाइ मालिक फिर से शुरू हुए मेरे इस साम्ने से मुझे फिर से आशिरवाद देते देते पीछे की तरफ गए तब से Frage जगाजी माली की दया से मेरा फेज देख रहे हैं मेरे को बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट है मिली स्किन में भी इसा और कोई लाब संद रामपाल जी माराजी से नाम दिख से लेने के बाद सर लाब तो मैं बता चुकी हूं कि मुझे मालिक ने इतने लाब दिया कि सच में रोजमाली की दया प्रमात्मा बंदी छोड़सत गुरामपाल जी माराजी की दया इतनी होती है कि सच में मैं बता नहीं सकती लेकिन फिर भी सबसे बड़ा लाब यही है कि मुझे मेरे मुक्ष का रस्ता मिल गया है जिस क्यों के लिए मैं जगह जगह गूमती थी सर मैंने बाइबल भी रिड़ की शिप पुरान भी पड़ा श्रीमत भागवत का पार्ड भी करती थी मैं सब भी लोगों को नर्क में डालती जा रही थी कि यह करने से यह हो जाता यह करने से यह हो जाता लेकिन मूर्ख बना बना के मैंने भी लोगों को छोड़ दिया जबकि मुझ साधना नहीं मिला पुरी नहीं हो रही थी लेकिन जब आप संत्रामपाल जी माराजी से नाम देख़ा लेते हैं तो आपकी जो परमात्मा पानी की चाहती वह भी पूरी हुई और आपके जो दुख थे उनका भी निवार्ण हुआ तो बेहन जी हम आपसे जाना चाहते हैं कि पहले जो साधना आप कर रहे थे, उन साधना को करने से आपको लाप क्यों नहीं मिला, क्या आप साधना ठीक से नहीं कर पा रहे थे, या फिर इसका कोई और रिजन है। शिव जी को मैंने गुरू बनाए क्योंकि मुझे इतना मालू था कि शिव जी विष्णु जी को द्याते हैं और विष्णु जी शिव जी को द्याते हैं बस यही कॉमन सेंस मैंने यूज कर रखी थी, तो इसी के वज़े से मैंने शिव जी को अपना गुरू बना लिया, इस् से जुटला सकते हैं अपना ही नहीं खतम होता था अब जैसे लोगों ने भी रटे लगा रखे हैं कि ये सब क्रियाई करने से ये सब कुछ मिलता है जबकि ये सब कुछ प्रूफ हमारे बंदिच और सद्गूर रामपाल जी महाराज जी ने कर दिया है कि ये जो आप लोग पढ़ रहे हो ये सब बंदिच संत रामपाल जी महाराज वो अन्य संतों में आप क्या भिंता पाते हैं आपने सबी संतों महेंतों के सत्संग सुनें आपने संत रामपाल जी महाराज का भी सत्संग सुना है तो आपको अन्य संतोवर संत रामपाल जी महाराज में क्या भेंटा नजर आई? मुझे यह हुआ कि परमात्मा वैसे भी हमारा मन देखते हैं यह सब चीजे क्रियाइन नहीं देखते हैं तो मैंने अब यह संतों में भी यह देखा है कि वह ब्रह्मा विश्नु महेश को यजरोमर बताते हैं लेकिन बंदिछ और सद्गूर रामपाल जी महाराज जी ने बता करने वाली हो तो क्या मैं तमो गुणी लीला करने वाला संता विश्नु शीव जी आपके संतान नहीं हूँ अर्थात मुझको भी उत्मन करने वाली तूमियो शीव इससे सिध होता है सर कि यह नाशवान है और यह साधू संत जो दूसरे हैं नकली है वो हमें इनी कि साधना करने को बता रहें लेकिन बंदिच और सद्गूरामपाल जी महाराजी ने डिफाइन कर दिया है कि यह नाशवान है सही यह है और गलत यह है मतलकि हमें जमीन आस्मान का फर्क बता दिया सर बैंजी एक और प्रसना आप से पूछना चाहेंगे संत रामपाल जी महाराजी के कि यही बन्तरस साही कर देख्णा जी जड़ेन एक और सही भगत समाज के खंघेँ को ना चाहते हैं मैं यही उस धर्ति पर शूर्भ सिर्फ बंदिच और सद्गूरामपाल जी महाराजी ऐसे हैं जो मंत्र देकर और सही ग्यान अपधेश देकर भगत समाज क का वल्यां कर जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका आप सुन रहे थे जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें कि अधिक भी री नढए को हुooo हुआ को हुआ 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 को शक्रट्व